मध्य प्रदेश की सत्ता का फैसला तीन नवंबर को होना है। सत्ता के संग्राम में बाजी किसके हाथ में रहेगी यह तो 10 नवंबर को ही मालूम पड़ेगा, लेकिन बाजी अपने पक्ष में करने के लिए कांग्रेस और भाजपा ने पूरी ताकत झोंक रखी है। भाजपा ने जहाँ अपने तमाम दिग्गज नेताओं को मैदान में उतार रखा है, वहीं कांग्रेस की ओर से मध्य प्रदेश में कमलनाथ किला लड़ा रहे हैं। इन दिनों मध्य प्रदेश में चर्चा है कमलनाथ के कॉन्फिडेंस की। जिस स्तर की रणनीति कमलनाथ ने बनाई है, बूथ स्तर से लेके विधानसभा क्षेत्रवार, उसकी बड़ी चर्चा है। आपके कॉन्फिडेंस से भारतीय जनता पार्टी के नेता, कांग्रेसी तो मेहनत कर ही रहे हैं आपके कॉन्फिडेंस के कारण, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेता भी चौंके हुए हैं कि आखिर कमलनाथ जी के कॉन्फिडेंस का इतना बड़ा कारण क्या है। आज DIGIANA NEWS से चर्चा के लिए कमलनाथ जी हमारे बीच में मौजूद हैं। कमलनाथ जी, आपके कॉन्फिडेंस की इन दिनों बड़ी चर्चा है।
मैं चुनाव पहचानता हूँ। मैंने जो जितने चुनाव लड़े हैं देश में किसी ने नहीं लड़े, जितने चुनाव करवाए हैं देश में किसी ने नहीं लड़वाए। मैं आम मतदाता हूँ, की भावनाओं समझ जाता हूँ। आज मध्य प्रदेश के मतदाता सीधे साधे हैं, सरल स्वभाव के हैं, भोले भाले हैं, गरीब हैं, पर मूर्ख नहीं है। और वो जो ये सौदे की राजनीति हुई है, आज जो किसानों के साथ अन्याय हुआ है, आज जो बेरोजगार नौजवान हैं, क्या मतदाता इसे नहीं समझता? मतदाता इसे समझता है। मुझे कॉन्फिडेंस, मुझे पूरा विश्वास मध्य प्रदेश के मतदाताओं पर है,
एक बात आप बार-बार कहते हैं कि ये चुनाव आम चुनाव नहीं है, ये चुनाव मध्य प्रदेश के भविष्य का चुनाव है। क्या आशय है आपका इससे?
क्योंकि मध्य प्रदेश का भविष्य तय होगा। क्या हम एक सौदे और एक कलंकित आ, सरकार बनाना चाहते हैं? ये नोटों से बनी सरकार। नवंबर 18 में मध्य प्रदेश के मतदाताओं ने कांग्रेस की सरकार बनाई थी, शिवराज सिंह को विदा किया था। और शिवराज सिंह जब विदा हुए थे, मैं पूछना चाहता हूं, पंद्रह महीने कांग्रेस की सरकार रही, अब पंद्रह महीने बाद मुद्दे तो वही है कि शिवराज सिंह जी को घर बिठाया था। पिछले सात महीनों में केवल सौदेबाजी की, केवल बोली बोलने की सरकार बनाने के अलावा, केवल किसानों को परेशान करने के अलावा, किसानों के साथ अन्याय, बेरोजगारी बढ़ी, कोविड, हम सबने देखा कोविड की क्या व्यवस्था बनाई थी, उनकी कौन सी उपलब्धि है? तो क्या मतदाता इसे पहचानता नहीं?
कमलनाथ जी, आप मैनेजमेंट के मास्टर माने जाते हैं। हमने पिछले 25-30 साल में देखा है कि चाहे मध्य प्रदेश का मामला हो या दिल्ली का मामला हो, आप अनेक मौकों पर कांग्रेस के लिए संकट मोचक की भूमिका में रहे। लेकिन इस बार चर्चा, जब मध्य प्रदेश में आपकी सरकार गिरी तो ये चर्चा आम जनता में आई, कांग्रेस के मैदानी कार्यकर्ताओं में चर्चा में आई कि मैनेजमेंट के मास्टर कमलनाथ आखिर अपने विधायकों को क्यों नहीं मैनेज कर पाए, इसकी बड़ी चर्चा है।
इस, इस ये बहुत साधारण प्रश्न है, क्योंकि मैं सौदेबाजी नहीं करने वाला था।
अगर कोई बिक जाए और कहे कि आप बोली बोलो, मैं ये बोली बोलने वाले राजनीति में मध्य प्रदेश को नहीं कलंकित करना चाहता था। मैं सौदेबाजी की राजनीति को मैंने अपनाया नहीं। सीधी बात यह है, मैं फेल हुआ, गलती हो, अगर मैंने कोई गलती करी, मैंने सौदेबाजी की गलती नहीं करी।
कमलनाथ जी, ऐसा नहीं लगता कि कुछ छोटे मोटे कारणों से विधायकों में असंतोष था, वो आप तक नहीं पहुँच पाया, ऐसा नहीं लगता?
क्या विधायक कहेगा मैं बिक गया? विधायक को तो कहना पड़ेगा मुझे मिले नहीं, मेरा काम नहीं हुआ, तो वो तो कह नहीं सकता कि मैं बिक गया। इसलिए सीधी बात बिकने वाली थी, कोई काम की बात नहीं थी, कोई मिलने की बात नहीं थी।
पहली बार ऐसा हो रहा है कि कांग्रेस बूथ स्तर और बूथ स्तर से भी आगे चलकर हम बात करें तो पन्ना प्रभारी की व्यवस्था कांग्रेस में देखने को मिल रही है और ऐसा भी कहा जा रहा है कि बूथ स्तर और के जो प्रभारी हैं, सेक्टर के जो प्रभारी हैं या जो पन्ना प्रभारी हैं, उनसे कमलनाथ जी खुद संपर्क कर रहे हैं। आपका आधा दिन चुनावी दौरे में बीतता है तो आधा दिन पार्टी के नेताओं से संवाद में। तो क्या मतलब इस रणनीति को आखिर आप ये पन्ना प्रभारी की व्यवस्था कैसे कांग्रेस में लागू कर पाए? बड़ा मुश्किल माना जाता था कांग्रेस में।
मैं पिछले सात महीने से केवल यही काम कर रहा हूँ। हमारा चुनाव भाजपा से नहीं है, हमारा चुनाव भाजपा के संगठन से है। तो जब तक कांग्रेस का संगठन मजबूत ना होए, और संगठन माने पन्ना प्रभारी से लेके गाँव के कार्यकर्ता से लेके ऊपर तक, हमारा संगठन मजबूत होना चाहिए। यही मेरा प्रयास पिछले सात महीने में था।
कमलनाथ जी, राहुल लोधी भी छोड़कर चले गए और ऐसा कहा जा रहा है कि एक दो विधायक और जा सकते हैं। तो मैं तो आपको क्या लगता है कि ये बीजेपी की कहीं घबराहट आपको दिख रही है? क्या लगता है, मतलब ऐसा क्यों इस दौर में भी ऐसा क्यों हो रहा है?
ये बीजेपी ने स्वीकार कर लिया कि ये बुरी तरह हार रहे हैं, तो अब ये बाजार में गए हैं, बाजार में गए हैं कि कोई मिल जाए उन्हें जिनको, जिनसे इनका सौदा हो जाए। तो ये आम जनता देख रही है और आम जनता इसका और बड़ा जवाब देगी कि आप अभी भी बाज नहीं आए, अभी भी ये बिकाऊ राजनीति से भारतीय जनता पार्टी बाज नहीं आई। मध्य प्रदेश को देश भर में कलंकित कर रही है। सब कहते हैं मध्य प्रदेश बिकाऊ प्रदेश है, यहाँ की राजनीतिक, राजनीति बिकाऊ है।
कमलनाथ जी, बहुत कम दिन बच गए हैं मतदान में और कांग्रेस की तरफ से फ्रंट पर आप ही दिख रहे हैं। कांग्रेस के कार्यकर्ता ये स्वीकार रहे हैं कि कमलनाथ अपने दमखम पर ये चुनाव लड़ रहे हैं। तो क्या मतलब ऐसा लगता है कि आपने एक सुनियोजित रणनीति के तहत यह तय किया कि कमलनाथ के फेस को आगे रख के ही कांग्रेस इस चुनाव में आगे रहे?
ये कोई फेस को आगे रखने की बात नहीं है, सब जुटे हुए हैं, सब कांग्रेस के नेता, वरिष्ठ नेता जुटे हुए हैं।
और सब अपने काम में लगे हैं। मैं क्योंकि प्रदेश का अध्यक्ष हूँ, मैं प्रतिपक्ष का नेता हूँ, इसलिए मेरे ऊपर ज़्यादा ज़िम्मेदारी है।
दिग्विजय सिंह कहीं नजर नहीं आ रहे हैं?
बिल्कुल नज़र आ रहे हैं। कल दो घंटे मेरे साथ थे, वो अपने काम में लगे।
नहीं, आपके साथ थे लेकिन मैदान में कहीं नजर नहीं आ रहे।
वो दूसरा काम देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि सब पूरे हर क्षेत्र में बात कर रहे हैं, हर जगह बात कर रहे हैं। वो संगठन का काम, जब मैं चला जाता हूँ, मैं दिन भर बाहर रहता हूँ, वो देखते हैं। चुनाव आयोग में से वो चर्चा कर रहे हैं कि चुनाव आयोग, हमारा मुकाबला चुनाव आयोग से भी है, हमारा मुकाबला प्रशासन से है, हमारा मुकाबला पुलिस से है।
आपको ऐसा लगता है कि मध्य प्रदेश में प्रशासन और पुलिस इस दौर में निष्पक्ष नहीं है?
बिल्कुल निष्पक्ष नहीं है। ये बीजेपी का बिल्ला अपने जेब में लिए घूम रहे हैं, पर ये मैं दस के बाद इसका हिसाब लूँगा, ये इसमें मुझे जाने की आवश्यकता नहीं।
कमलनाथ जी, जब भी आप किसी धार्मिक मुद्दे पे मुखर होते हैं तो भाजपा आप पे उंगली उठाने लगती है, क्या कारण आपको ऐसा लगता है?
भाजपा की पेट में दर्द होता है कि वो कहते हैं हमने एजेंसी ली हुई है धर्म की, आ, तो सबकी अपनी भावनाओं से सब धर्म में विश्वास रखते हैं, सबकी अपनी भावनाएं होती हैं, पर उनके पेट में दर्द हो जाता है अगर मैं कोई मंदिर जाऊं, क्योंकि उनकी एजेंसी वो सोचते हैं इनकी जो एजेंसी ली है, हाँ ये प्रभावित हो रही है।
पंद्रह महीने के अपने मुख्यमंत्रित्व काल में आपने मध्य प्रदेश के लिए बहुत से काम किए, लेकिन आखिर ऐसा क्या है जो आप नहीं कर पाए, जो आपके दिल में था कि मैं मध्य प्रदेश के लिए करूं, मध्य प्रदेश की जनता के लिए करूं और मध्य प्रदेश के अलग-अलग सेक्टर्स के लिए करूं, लेकिन आप नहीं कर पाए?
अगर चुनाव, अगर गवर्नमेंट नहीं गिराई जाती तो ये स्पष्टता आज तक सब किसानों का कर्जा माफ हो गया होता। सत्ताईस लाख का हुआ है, बाकी का भी हो जाता। सरकार गिरी तो इसलिए ये रह गया। बेरोजगारों के लिए रोजगार के नए मौके मिलते, किसानों के साथ न्याय होता। और हम कह रहे थे हम पेंशन भी बढ़ा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हमें करनी थी। अब आगे देखिए,
मैंने शुरुआत में कहा कि इन दिनों मध्य प्रदेश में बड़ी चर्चा है आपके कॉन्फिडेंस की, और मैं एक बार पहले भी आपसे मिला था तब आपने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी वो चार सीटें तो बताए जो वहां जीत रही है, तो म-, मतलब, अ, क्या मध्य प्रदेश में कांग्रेस फिर सत्ता में वापस आ रही है?
मैं तो कहता हूँ चार सीटें छोड़िए, दो बता दे जहां वो जीत रही है, वो खुद जानते नहीं जीत रही। तो मुझे मध्य प्रदेश के मतदाताओं पर पूरा विश्वास है।
कमलनाथ जी हमारे बीच थे, मध्य प्रदेश के चुनाव से जुड़े अनेक मुद्दों पर उन्होंने हमसे बात की। कमलनाथ जी पूरी तरह आश्वस्त हैं कि मध्य प्रदेश में हर हालत में कांग्रेस की सरकार बनेगी। कमलनाथ जी ने यह भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी चार तो सही, दो सीटें तो ऐसी बताएँ जहां उन्हें चुनाव में जीत मिल रही है। कमलनाथ जी का यह भी कहना है कि मध्य प्रदेश में यदि कांग्रेस को पूरे पांच साल सरकार में रहने का मौका मिलता तो जनता से जुड़े मुद्दों पर हम अनेक महत्वपूर्ण निर्णय लेते। आज DIGIANA NEWS से विशेष चर्चा में कमलनाथ जी ने मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस की रणनीति, बूथ स्तर की प्लानिंग सहित अनेक मुद्दों पर चर्चा की।
अब वे अपना सारा फोकस चुनावी दौरों के साथ साथ बूथ स्तर की रणनीति पर कर रहे हैं और उन्हें पूरी उम्मीद है कि कार्यकर्ताओं की इसी फोर्स के दम पर वे विधानसभा चुनाव में हर हालत में फतेह हासिल करेंगे और मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सत्ता में वापसी होगी।